हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि केबल ट्रे में Reducer kaise banaya jata he या रेडयूसर का मार्किंग कैसे किया जाता है, उसका कटिंग कैसे किया जाता है, उसकी साइज़ कैसे निकाली जाएगी। तो इस तरह की सभी जानकारी के लिए हम बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक के आप लोगों ने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे।
Hello everyone.
मान लीजिए मेरा 30 सेंटी का यानी है 300 mm का हमारा केबल ट्रे है और इसमें हमको 10 का रिड्यूसर बनाना है। तो सबसे पहले मार्किंग करने के लिए यानी हमको 40 सेंटी पे मार्किंग करेंगे, दोनों साइड 40 सेंटी इधर और 40 सेंटी उधर। फिर इसको हम लाइनिंग करेंगे यानी मार्क लगा लेंगे इसमें केबल ट्रे में। हम मार्किंग करने के बाद में हमको ध्यान रखना है कि किस साइड हमको कितना बनाना है, सेंटर का रिड्यूसर बनाना है, साइड का बनाना है या किस साइड बनाना है। तो हमको साइड का बनाना है, ये लेफ्ट साइड का बनाना है, तो हमको ध्यान रखना है कि 10 सेंटी पर ही मार्क करेंगे लेफ्ट साइड से लगा के, और स्टार्टिंग पॉइंट पर भी 10 सेंटी पर मार्क करेंगे। उसके बाद ये दोनों टिक पर हम अपना स्केल रख के या फिर कोई स्विच चैनल या कोई लाइन के लिए, लाइनिंग के लिए यानी कोई सामान ले लेना, जैसे कि मैं स्विच चैनल ले रखा हूँ, तो आप भी स्विच चैनल या किसी चीज़ से रख के इसको मार्किंग करेंगे। उसके बाद ये हमको 20 सेंटी पे यानी ये हमारा 40 का है, ये जो मैंने मार्किंग किया हूँ। अब इस मार्क से हमको 20 सेंटी पर मार्क करना है, क्योंकि 20 सेंटी हम माइनस कर रहे हैं इसमें से, तो 20 सेंटी की हाइट है हमारी। तो ध्यान रखना है जितनी हाइट है उतने ही हम इसको लेना है। उसके बाद उस मार्क से इस ट्रे के कॉर्नर पे जहाँ पे मैंने मार्किंग की है वहाँ से इसको लाइनिंग करना है। कितना आ रहा है हमारा 28.5 मिली, यानी 28.5 सेंटी आ रहा है। तो अब यहाँ से हमको रख के 28.5 पे सीधे पे मार्किंग करना है। फिर दोबारा हमको इस टिक से वो केबल ट्रे का कॉर्नर पे मार्किंग करेंगे। ध्यान रखना है हमको आ रहा मार्क गलत नहीं होना चाहिए, एकदम सेम टू सेम होना चाहिए। फिर उसके बाद दूसरे वाला टिक पे इसको इस साइड हमको मार्किंग करना है। फिर ध्यान रखना है ये दो जो मार्क हम कर रहे हैं ये दो ही को कट करना है सिर्फ बस। उसके बाद तीसरा हमारा सामने वाला, एक ये हिस्सा कटिंग करना है, दूसरा ये कटिंग करना है, तीसरा ये। मैं लिख देता हूँ इस पर कट वाली लाइन पे ही जो जो लाइन कटिंग करना है उसमें मैं कट लिख देता हूँ।
ये हमारा कट होगा इधर से,
उसके बाद ये तीनों लाइन को हमको कट करना है।
एक
हमको ध्यान रखना है ये कटने के बाद में ये दो हिस्सा बच रहा है हमारा, तो ये दोनों हिस्सा एक दूसरे पर चढ़ेगा।
ये वाला हिस्सा हमारा
तो ये इस तरह जब एक पहला वाला पहले पे चढ़ेगा और दूसरा वाला वो 10 पे चढ़ेगा। तो इसको हम इतना ज़्यादा हमारा ये एक्स्ट्रा हो जाएगा, इसलिए हम एक एक्स्ट्रा लाइन मार लेते हैं। अब ये वाला हिस्सा हमारा सिर्फ इतना ही बचेगा, यानी दो दो लाइन होल वाले जो हैं ये दोनों बचेंगे और ये एक दूसरे पर चढ़ जाएंगे। फिर उसके बाद हम नेट बोल्ट से टाइट करेंगे इसको। अब इसको हम कटिंग करके दिखाते हैं। कटिंग करने के बाद क्या क्या बचेगा आपको समझ में आ जाएगा।
हाँ,
हमको ध्यान रखना है कि हमारा कटिंग एकदम सेम टू सेम लाइनिंग पे ही होना चाहिए, इधर उधर डिसबैलेंस नहीं होना चाहिए, नहीं फिर मेरा ट्रे ख़राब जाएगा। और बहुत ध्यान में ही रख के ही मार्किंग करना है, किस साइड कटिंग करना है, किस साइड छोड़ना है, किसको कटिंग करना है, बहुत ध्यान में रख कर ही हमको ट्रे कटिंग करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा एक लाइन कंप्लीट हो चुका है, एक लाइन हमारा कट चुका है और दूसरा लाइन हम कटिंग करने जा रहे हैं। तो दूसरा लाइन को भी सही से कटिंग करना है। उसके बाद में फिर ये प्लेन वाली लाइन जो मैंने मार्किंग किया है उसको भी कटिंग कर लेना है हमको। आप देख रहे हैं कि दूसरा वाला लाइन अभी हमारा कट रहा है। इसके कटने के जस्ट बाद हम तीसरी वाली लाइन को कट करेंगे। उससे पहले कि ये मेरा तीसरी लाइन है, ध्यान रखना कि जिस पे मैंने मार्किंग की थी, कट का निशान किया था, ये तीन लाइन को ही कट करना है। अब ये कट होने के बाद में हमारा यानी तीन मेन लाइन कट गया। अब ये हमारा जो एक्स्ट्रा लाइन मैंने मारी है, जिसको वो ट्रे को यानी टुकड़े को निकाल देना बाहर, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसको जब मैं बेंड करता तो वो 10 सेंटी के बाहर निकल जाता है, इसलिए मैंने एक्स्ट्रा ट्रे को कटिंग करके बाहर निकाल दिया है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये अभी कट गया। अब इसको हम अच्छे से अब एक कट का निशान यहाँ मारेंगे, क्योंकि जो अंदर की तरफ जो फोल्ड करना है उसके लिए वी का कट होना ज़रूरी है, और जो बाहर की तरफ हमको कट करना है सिर्फ उधर कट्टी का निशान मारना है। तो हमको ध्यान रखना है, यहाँ पर वी का मारा है, मैंने भूल गया है, अभी बाद में इसको कटिंग करके दिखाएंगे। इसके बाद मैंने जितनी भी कटिंग की है उसको अच्छे से क्लीन कर लेना है, फाइलिंग कर लेना है, और चाहे आप ग्राइंडर से करें चाहे फाइल से करें, उसको अच्छे से फाइल करने के बाद में फिर इसको हम बेंड करेंगे। अब वो भी वाला निशान मैं भूल गया था, अभी कट कर रहा हूँ। उसके बाद कट करने के बाद में उसको बाहर की तरफ हम फोल्ड करेंगे। ये मेरे कटिंग हो गया। अब ये मैं बाहर की तरफ फोल्ड किया, उसके बाद ये अंदर की तरफ दबाते हुए इसको अच्छे से पुश कर देंगे हम। और ध्यान रखना है, अगर आपको ये अंदर नहीं जा रहा है तो एक तरफ की प्लेट जो बॉटम वाला हिस्सा है एक तरफ डाउन कर दें और दूसरी तरफ का अप कर दें। मैंने एक प्लेट को नीचे दबा दिया और दूसरे वाले को ऊपर। इस तरह ये आसानी से एक दूसरे में फोल्ड हो जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ये फोल्ड हो चुका हमारा। ये अभी 30 से 10 का रिड्यूस बन रहा है। 30 सेंटी का जो हमारा ट्रे था वो कट के अभी 10 पे कंप्लीट हो रहा है। अब ये जो आगे वाला हिस्सा बचेगा इसको हम फिनिशिंग के साथ एकदम कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद मार्किंग करके हम कटिंग करके दिखाएंगे, जैसे आप देख रहे हैं। अब इसको हम इसी पे नेट बोल्ट से नीचे होल मार के, अगर होल मैचिंग कर रहे हैं तो नेट बोल्ट से टाइट कर देंगे हम, अगर नहीं हो रहे हैं तो हम उसको ड्रिल मशीन से होल करके नेट बोल्ट को टाइट कर देंगे।
एक लाइक तो बनता है भाई।
ये मैंने कंप्लीट कर दिया, मेरा नेट बोल्ट कंप्लीट हो गया है। अब ये जो बाहरी वाला हिस्सा है इसको हम सेम लेवल से ही मार्किंग करके कट कर देंगे।
ये हमारा मार्किंग हो चुका है। सेम मार्किंग से ही हमको इधर बाहर कॉलर वाली साइड पे ही मार्किंग करके सेम मार्किंग करना है और उसके बाद इसको कट कर देना है। ये हमारा कटिंग हो रहा है। कटिंग करने के बाद में आपको हम साइज दिखाएंगे कि ये मैं जो 10 का बनाया हूँ 10 ही हुआ या कितना हुआ। ये मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब इसको हम फाइल कर देंगे। जो कट वाला निशान है इसमें धार रहती है, हाथ लगेगा तो कट सकता है, इसलिए इसको हम फाइल कर देंगे, क्लीन कर देंगे अच्छे से, जिससे कि हाथ नहीं कटेगा या नुकसान नहीं होगा किसी चीज़ का। अब आप देख सकते हैं ये कितना है। सेम 10 का मैंने ट्रे बनाया था, ये 10 का कंप्लीट हो चुका है। सो गाइज, ऐसे ही आप रिड्यूसर बना सकते हैं।
Hello everyone.
आप कितने का भी है, कितना साइज है, आप अपने हिसाब से ऐसे ही रिड्यूसर का मगास मार्किंग करके बना सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को हमारा वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।